तो Current Affairs के अंतर्गत जो आपका अगला टॉपिक है वो है आप सभी का, यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये दो बड़े दिग्गज एथलीट हैं और आप सभी शायद इनके नाम से परिचित ही होंगे, मुश्किल है कि आप शायद इनके बारे में ना जानते हो। तो इनमें से एक है क्रिस्टियानो रोनाल्डो और ये हैं लियोनेल मेसी, है ना। विश्व पूरा जानता है, फुटबॉल के प्लेयर हैं दोनों के दोनों। अभी हाल ही में विश्व के 10 उच्च भुगतान वाले एथलीटों की सूची जारी हुई है 2023 में। 2 मई को यह सूची जारी की गई थी फोर्ब्स के द्वारा। फोर्ब्स के बारे में जानते हैं, विश्व के सबसे शक्तिशाली, सबसे अमीर, हर तरीके की सूचियां जारी होती हैं। तो एक सूची जारी हुई है कि सबसे ज़्यादा पैसा किस खिलाड़ी को मिलता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा पैसा पाता है इनमें से सबसे ज़्यादा पैसा किसको मिलता होगा फुटबॉल में? 2 मई को फोर्ब्स ने 10 उच्च भुगतान पाने वाले एथलीटों के बारे में सूची जारी की है। सबसे ज़्यादा पैसा मिलता है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। कितना मिलता है? फुटबॉल से जुड़े हुए हैं, 136 मिलियन डॉलर इनकी राशि, इनकी जो है पेमेंट है, सबसे उच्च भुगतान है इनका 136 मिलियन डॉलर, ठीक है। और लियोनेल मेसी दूसरे नंबर पे हैं, दूसरे नंबर पे इनको 130 मिलियन डॉलर। इस समय अर्जेंटीना को इन्होंने इस बार फीफा का वर्ल्ड कप जिता दिया फाइनली, और बड़े ही जो है धाकड़ प्लेयर हैं ये। तो ये दूसरे नंबर पे ये हैं आपके, पहले नंबर पे क्रिस्टियानो, और तीसरे वाले का भी नाम ले लेते हैं। ये प्लेयर के बारे में भी यदि आप जानते हैं तो ठीक है, नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। ये है किलियन, किलियन एम्बापे, किलियन एम्बापे महोदय हैं और ये भी आपके फुटबॉल से जुड़े हुए हैं और इनको 120 मिलियन डॉलर। तो ये सोचिए कि ये टॉप थ्री मैंने आपको बताए हैं, ऐसे ही एक लंबी लिस्ट है। बास्केटबॉल से लेब्रॉन जेम्स हैं, उनको तीसरे चौथे नंबर पे रखा गया है। फिर आपके फेनेलो अल्वारेज हैं, बॉक्सिंग से हैं, पाँचवें नंबर पे हैं। डस्टिन जॉनसन है, अब सबके नाम तो नहीं बता सकता, लेकिन जो आपको पूछे जाएंगे टॉप थ्री से ज़्यादातर पूछे जा सकते हैं। तो ये रोनाल्डो को सबसे ज़्यादा पैसा मिलता है, ठीक है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो को बहुत डिसिप्लिन प्लेयर है, वैसे भी स्पोर्ट में जो भी होता है वो डिसिप्लिन के साथ ही जीवन जीता है, ठीक है। और ये लियोनेल मेसी हैं, किलियन एम्बापे है, ठीक है। ये आपके जो है प्लेयर हैं, टॉप थ्री प्लेयर जो कि आपके उच्च भुगतान पाते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा इन सभी के बारे में। क्लियर है, स्पष्ट है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट, ये आप देख रहे हैं रेल विकास निगम लिमिटेड, भारत सरकार का ये सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है, ठीक है। क्या नाम है इसका? ये है रेल विकास निगम लिमिटेड, ठीक है, रेल विकास निगम लिमिटेड। इसको जो है शॉर्टकट में आरवीएनएल भी बोलते हैं, आरवीएनएल।
एनएल। आरवीएनएल को क्या मिला है? नवरत्न कंपनी का दर्जा प्राप्त हो गया है। ये भारत का तेरहवां नवरत्न कंपनी बन गया है। तेरहवें नंबर की नवरत्न कंपनी बन गई है आरबीएल, आरवीएनएल, ठीक है। आरवी रेल विकास निगम लिमिटेड, ये सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है और ये भारत का क्या बन चुका है? नवरत्न कंपनी। महारत्न, नवरत्न, ये दर्जा सारे दिए जाते हैं ना, तो नवरत्न कंपनी का दर्जा मिला है आरवीएनएल को, ठीक है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है, स्पष्ट है। तो ये आपको इसका कारोबार बढ़ा है, वार्षिक टर्नओवर बढ़ा है, तो जो नवरत्न के मानक होते हैं उन मानकों पे इस समय खरा उतरा है। इस कारण से आरवीएनएल को जो है एक मिड कैप कंपनी है आपकी, अभी लार्ज कैप नहीं, मिड कैप कंपनी है। 2013 में मिनी रत्न का दर्जा मिला था, अब नवरत्न में आ चुके हैं। तो अभी टोटल 13 नवरत्न कंपनियां हैं। इससे पहले भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, इसको नवरत्न का कंपनी मिला था। बाकी आप सभी जानते होंगे shipping corporation of India limited है आपकी, राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड है, ऑयल इंडिया लिमिटेड है, एनएमडीसी लिमिटेड है, नेवेली लिग्नाइट लिमिटेड है, राष्ट्रीय भवन निर्माण निगम लिमिटेड है, नेशनल एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड है, महानगर एमटीएनएल महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड है, container corporation of India limited है, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड है और ये आपका आरवीएनएल है, रेल विकास निगम लिमिटेड। ये सारी कंपनी आपकी तेरह कंपनियां हैं नवरत्न के दर्जे के साथ। चलिए आगे चलते हैं। देश में एक सौ सत्तावन, एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेजों की स्थापना को मंजूरी दी है कैबिनेट ने। नए नर्सिंग कॉलेज बन रहे हैं। देखो मेडिकल कॉलेज तो बन ही रहे हैं, लेकिन अब सरकार चाह रही है कि साथ-साथ नर्सिंग कॉलेज भी बन जाएं। तो एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज पूरे देश में बनाए जा रहे हैं। और देखिए उद्देश्य यही है कि स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में जो संसाधन है, कोविड के बाद से सरकार ने ये सीख ली है और उसके बाद से बड़े स्तर पे सरकार ने स्वास्थ्य योजनाएं जारी की हैं। आयुष्मान भारत योजना के बारे में भी आप सभी जानते होंगे। और मैं एक चीज़ आप लोगों से सभी से कहता हूं, जितने भी बच्चे यहाँ पे हैं, आप लोग आयुष्मान कार्ड यदि आपका बन सकता हो, आप उस क्राइटेरिया में हो, उस दायरे में हो, तो ज़रूर से ज़रूर आप और अपनी फैमिली का आयुष्मान कार्ड बना दीजिएगा। बहुत ज़रूरी होता है। देखिए स्वास्थ्य का कुछ पता नहीं है, ईश्वर न करे सब स्वस्थ रहें, बहुत अच्छे रहें, लेकिन कभी-कभी स्वास्थ्य आपदा आ जाती है। तो स्वास्थ्य आपदा के लिए हमारे पास या तो हेल्थ इंश्योरेंस रहे, आपने हेल्थ इंश्योरेंस करा रहा हो, यदि हेल्थ इंश्योरेंस नहीं करवा रखा है तो सरकार के द्वारा आप सभी के लिए आयुष्मान भारत योजना का जो है जो इतना बड़ा जो है कार्यक्रम चलाया जा रहा है, विश्व का सबसे बड़ा स्वास्थ्य कार्यक्रम है, तो ऐसे कार्यक्रम से जरूर आप भी अपने परिवार को लाभान्वित करवाइएगा। क्योंकि देखो इससे क्या होगा, एक तो कवर हो जाएगी पूरी फैमिली, पाँच लाख रुपए तक का जो आपको बीमा है। और सोचिए, देखिए बहुत सारे लोग सोचते हैं कि असली बचत जो है ना वो पैसे को जमा करते रहिए, जमा करते रहिए और मिल जाएगा, वो एक सेकंड में उड़ जाएगा। आपने मान लीजिए दो लाख दस लाख रुपए आपके परिवार के लोगों ने सभी ने जमा कर रखे हैं, लेकिन कितना टाइम लगेगा यदि हेल्थ खराब हुआ तो। तो स्वास्थ्य बीमा में आपको बहुत बड़ा कवरेज मिलता है। और यदि सरकारी नहीं मिल रहा है तो मैं तो इतना सलाह देता हूँ सभी को कि एक बार यदि आप चाहते हैं कि आपको कुछ इन्वेस्टमेंट करना है, पैसे को सही जगह सदुपयोग करना है, तो हेल्थ इंश्योरेंस बेस्ट विकल्प हो सकता है। एक साल, दो साल, तीन साल ऐसे ही प्रीमियम हो सकता है आपका जाए, क्यों क्यों आप बीमार पड़े। लेकिन जिस साल आपको किसी तरीके से आपको आपके परिवार को दिक्कत हुई तो आप सोचिए कि अचानक से सब कुछ जो है स्वास्थ्य कंपनी के द्वारा आपकी समस्याओं का समाधान कर दिया जाएगा। तो इसलिए हेल्थ इंश्योरेंस व्यक्ति का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो अभी सरकार भी चाह रही है कि अब जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है ना वो बहुत अच्छा होना चाहिए भारत में। इतनी बड़ी जनसंख्या है, इतनी बड़ी आबादी है, तो स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में योग्य मानव संसाधनों की उपलब्धता को बढ़ावा मिले, इसके लिए नर्सिंग कॉलेज बनाए जा रहे हैं। एक सौ सत्तावन नर्सिंग कॉलेज आने वाले दो सालों में सरकार चाहती है कि इसको पूरा करें। और इसके तहत जो है जो मेडिकल कॉलेज हैं, बड़े स्तर पे मेडिकल कॉलेज अब खोले जा रहे हैं हर जगह पे, तो नर्सिंग कॉलेजों की भी उपस्थिति रहेगी। तो एक जो मेडिकल स्टाफ है, एक मेडिकल ह्यूमन रिसोर्स है, उसकी जो है संख्या बढ़ती रहेगी। मौजूदा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, स्किल है, प्रयोगशालाएं हैं या जो सुविधाएं हैं, इन सभी का अधिकतम उपयोग किया जा सकेगा। और हम जो है चाहते हैं कि बड़े स्तर पे जो है हमारे देश की राष्ट्रीय स्तर पे जो है मेडिकल समस्याओं को हम जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। तो लगभग 1570 करोड़ रुपए जो है इसके लिए एलोकेट किया गया है मेडिकल कॉलेज के लिए, और हम जो है प्रयास यही करेंगे कि बड़े स्तर पे काम हो सके। चलिए, ये हो गया आपका। नेक्स्ट है इंडिया का मेडटेक एक्सपो 2023 का आयोजन हुआ था। किसका हुआ था? मेडटेक एक्सपो। मेडटेक एक्सपो ये भी आपका जो है इसका अल्टीमेट उद्देश्य यही है कि देश में जो चिकित्सा उपकरण है उसके क्षेत्र में विकास किया जाए, वैश्विक स्तर पर जो उनकी ज़रूरतें हैं, वैश्विक स्तर पर जिस तरीके के हमें मेडिकल उपकरण चाहिए उन उपकरणों को हम विकसित कर सकें, और यदि हो सके तो उनको मतलब जो नहीं है उनको बना सकें, उनकी संभावनाओं का पता कर सकें। तो मेडिकल उपकरणों को लेकर के आपका मेडटेक एक्सपो ये कहाँ हुआ था? 2000 जो है मेडटेक एक्सपो 2023 का था। ये गुजरात गांधीनगर में आयोजित हुआ था, ठीक है, गुजरात गांधीनगर में। ये वैसे 2022 में हुआ था, 18 से 20, मतलब ये पिछले साल भी आयोजित हुआ था। इस साल जो आयोजित होना है आपका 18 से 20 अगस्त 2023 में आयोजित होना है। अभी आयोजित नहीं हुआ है, पिछले साल भी आयोजित हुआ था, हर साल आयोजित होता है आपका, ठीक है। ये 2023 का है, ठीक है, पिछले साल आपका 2022 में आपका ये आयोजित हुआ था 9 से 11 दिसंबर 2022 को, और ये नई दिल्ली में हुआ था 2022 वाला। 2022 वाला नई दिल्ली में हुआ था, 2023 वाला जो होना है वो गांधीनगर गुजरात में होना है। ठीक है, तो उद्देश्य सिर्फ है चिकित्सा उपकरणों के क्षेत्र में काम करना, और इसके लिए जो है फार्मास्यूटिकल विभाग है आपका, वही जो है इसको पूरी तरीके से आयोजित कराता है। ठीक है, तो जी ट्वेंटी के स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक भी है 17 से 19 अगस्त 2023 को। इसी दौरान जो है मेडटेक एक्सपो जो है भी आयोजित हो जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक भी होगी जी ट्वेंटी के, और उसी के साथ ही आपका इंडिया मेडटेक एक्सपो का भी आयोजन किया जाएगा, ध्यान रखिएगा इसको। ठीक है, तो मेडटेक एक्सपो जो है आपका पिछले साल वाला 9 से 11 दिसंबर, ये आपका प्रगति मैदान नई दिल्ली में हुआ था, और ये वाला आपका गांधीनगर गुजरात में होगा। चलिए आगे चलते हैं। हाँ, नेक्स्ट देखो, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन भारत में इस साल होना है, और इसलिए जी ट्वेंटी से कोई ना कोई खबर है आपकी बनी रहती है। जी ट्वेंटी पर्यटन एक्सपो 2023 का आयोजन हो रहा है, ये हो चुका है, इसी साल हुआ है, 25 से वो 25 अप्रैल के आसपास, 23 से 25 अप्रैल को आपका जी ट्वेंटी पर्यटन एक्सपो, जी ट्वेंटी पर्यटन एक्सपो ये आपका कहाँ हुआ है? जयपुर राजस्थान में। जी ट्वेंटी पर्यटन एक्सपो ये आपका कहाँ हुआ है? जयपुर राजस्थान में। जयपुर राजस्थान में आपका जी ट्वेंटी पर्यटन एक्सपो आपका आयोजित हुआ है। ठीक है, किसके द्वारा किया गया? पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा राजस्थान सरकार के पर्यटन विभाग के सहयोग से पूरा का पूरा किया गया है। और ये जो है ग्रेट इंडियन ट्रैवल बाजार के बारहवें संस्करण का आयोजन किया गया है, और ये जो है पर्यटन के बड़े आयोजनों में से एक है। और उद्देश्य यही है कि भारत में टूरिज्म को कैसे और डेवलप किया जाए और कैसे बेहतर किया जाए। ठीक है, ध्यान रखना इसको। चलिए आगे चलते हैं। अगला है आपका एक बैंक है, आप सभी जानते होंगे, इसका नाम है Asian infrastructure investment bank AIIB। ठीक है, इसने अपना पहला विदेशी कार्यालय स्टैब्लिश किया है, और ये बनाया जा रहा है कार्यालय आपका अबू धाबी में, दुबई में आपका पहला कार्यालय बनाया जा रहा है AIIB का। AIIB का पहला जो है आपका क्या बनाया जा रहा है? कार्यालय बनाया जा रहा है, दुबई में बनाया जा रहा है कार्यालय। ठीक है, पहला कार्यालय आपका दुबई में बनाया जा रहा है। देखिए इसके बारे में आपको कुछ चीजें बता देता हूं। इसका परिचालन प्रारंभ किया गया जनवरी 2016 में। जैसे कि वर्ल्ड बैंक है, जैसे कि एडीबी है, वैसे ही आपका AIIB भी बनाया गया है, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, तो ये 2016 में स्थापित किया गया एक बहुपक्षीय बैंक है, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ है? बीजिंग, चीन में है आपका। तो उद्देश्य क्या है? बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर पे को लेकर ऋण देना, निवेश करना, एशिया का इकोनॉमिक डेवलप करने को लेकर के बढ़ावा देना, बुनियादी जो है जो कनेक्टिविटी है जैसे कि रोड है, सड़क है, परिवहन है, तो चीन के द्वारा ही इसकी पहल की गई थी आईआईबी की। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक जो है, भारत अभी इसका हिस्सा नहीं है। तो ये जो है ये अबू धाबी दुबई में जो है ये आपका इसका पहला कार्यालय बनाया गया, पहला विदेशी कार्यालय बनाया गया है, ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। अब ये क्या है, जो मध्य पूर्व वाला मिडिल ईस्ट वाला क्षेत्र है, तो विश्व में एक रणनीतिक गंतव्य के तौर पे काम करेगा, सतत आर्थिक विकास को हासिल करने में बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को बनाने में काम करेगा, ठीक है। तो इसका पहला जो है आपका विदेशी ब्रांच इसकी बनाई गई है, कार्यालय बनाया गया अबू धाबी में। तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ये आपका आज के करंट में जी ट्वेंटी का पर्यटन एक्सपो आपका। इसके बाद ये इंडिया मेडटेक के बारे में चर्चा हो गई, मेडटेक 2023 के बारे में। इसके बाद आपका एक नर्सिंग कॉलेज बोलना खोला जाना है। आरबीएनएल को आपके जो है नवरत्न का दर्जा दिया गया है। और ये आपके जो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है सबसे उच्च भुगतान पाने वाले एथलीटों में से एक हैं। भारत के टॉप टेन में कोई नहीं है, ठीक है। तो ये आज जो है आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर में से एक है। आप इस करंट अफेयर्स को पढ़िए, याद करिए, रट जाइए और आप सभी को ये करंट अफेयर्स बहुत काम करेगी। एक एक करके आपको बस रटते जाना है, जैसे जैसे आप रटते जाएंगे चीज़ें आपको, रटने का मतलब है रिवीजन। मैं जितनी बार आपको रटना शब्द यूज करूं इसका मतलब मैं रिवीजन के लिए आप लोगों को प्रोत्साहित कर रहा हूं। रिवीजन करेंगे यही चीज़ आपकी हो जाएगी, ठीक है। और अभी तक जितना पढ़ा दिया है उसका भी रिवीजन करिए, एक दो बार तीन बार पढ़ने से हमेशा के लिए चीज़ें हो जाएंगी और एग्जाम में अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। चलिए।